गुद मॉर्निंग इस्टिट इस यूर फास्ट चैप्टर ऑफ इंग्लिस आल थिंग्स बीटिफुल आल थिंग्स बाइड बीटिफुल, आल क्रियाचास गेट इस्मॉल, आल थिंग्स भाइस बंडरफुल, दा लॉर्ड गॉड मेड देम आल यानि, के सारी चमकीली और संदर चीज़ fram न भगवान द्वारा बनाई गई है और सारी चीज़ मंगी बाइस यानि कि बिद्धी मानी यानि कि आसटर न है इस सब चीज़ने किस के द्वाबनाएँने, भगवान के द्वारा बनाई गई है यानि कि हर एक प्रतिक फूल खिलता है हर एक चड़िया गाती है जिन्हें भगवान ने ग्लोइंग कलर्स दिये ग्लोइंग यानि कि चमकीले और छुटे छुटे पंक दिये है यही था यह सारी जो चीज़ें भगवान द्वारा बनाई गई है ब्राइट यानि कि चमकीला ब्यूटिफुल यानि कि सुन्दर क्रियेचर्स यानि कि रशनाए वंडरफुल यानि कि आसर जनक बाइस यानि कि बुद्धिमान बड यानि कि पक्षी ग्लो यानि कि चमकीला तीने यानि कि छोटे बिंग्स यानि कि पंक next दिखते हैं bird meaning bright, bright यानि की chamgila, shiny, creatures यानि की रचना है, living things wonderful यानि की very good glowing, shining teeny, little next दिखते हैं हम कुछना असर who made all bright and beautiful first question है आपका who made all things bright and beautiful यानि की चमकीर है और beautiful things है वो किसके द्वारा बनाई गई है किसके द्वारा बनाई है, भगवान G-O-D भगवान द्वारा बनाई गई है what does God give the birds यानि की जो चिडिया है भगवान ने चिडियां को क्या दिया है क्या दिया है, glowing colors G-L-O-W-I-N-G glowing color C-O-L-O-U-R-S कुछ नमबर थर्ड है आपका how are all creatures यानि की creatures कैसे हैं कैसे हैं, creatures यानि की रचना हैं क्या बताया था चैप्टर में great and small G-R-E-A-T great and small question number four who is greater than और यानि की सबसे बड़ा कौन है कौन है, God क्योंकि भगवान नहीं सारी चीज़ें बनाई हैं तो वो क्या हैं, बड़ी हैं अब नेक्स दिखते हैं आपका यह आप अच्छे से देख लीजिए पार्ट उर में इसको फिल कराना है ग्रामर से ही यही आपका हूंबर्ग है आप फिल करके रखिएगा नेक्स पार्ट में मेच करेंगे थैंक यू